फ्रेंड्स, Kitchen Queen चैनल का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मोमो, जो कि सभी को ज़्यादा ही पसंद है, लेकिन इसको बनाने में हालत ख़राब हो जाता है। जब सब कोई रहे घर में तभी मोमो बनाए तो हालत एकदम टाइट हो जाएगा, क्योंकि खाना सभी को पसंद है, बनाना नहीं पसंद है। तो बहुत मेहनत से बनाए, जिस तरह से मोड़ने आता उसी तरह से मोड़ दिए हैं। आपको जिस तरह से मोड़ने आता उस तरह से मोड़िए भैया, इसमें बहुत ज़्यादा परेशानी होता है। फीलिंग भर दीजिएगा। देखिए यहाँ पर पंद्रह मिर्ची लिए, तीखा वाला है, तीन टमाटर लिए हैं। बीच से चीरा लगा दीजिए सभी टमाटर में। तीखा वाला मिर्चा है इसलिए सोच समझ के तीखा बनाइएगा, लेकिन मोमो बहुत तीखा ही चटनी अच्छा लगता है। अब एक गिलास पानी ले लेंगे, उसमें डाल देंगे हम लोग तीन टमाटर, मिर्ची। चलिए अब इसको हम लोग दो फुट लहसुन लिए हैं, पाँच मिनट में सब गल जाएगा। एक बंधा गोभी है, दो गाजर है, तीन प्याज है, दस हरी मिर्ची है। जैसे ही हल्का सा छिलका हटने लगेगा हटा दीजिएगा, ठंडा करके मिक्सी में पीस लीजिएगा। जब भी ठंडा हो तभी पीसिएगा, सब छिलका हटा लीजिएगा टमाटर का। और यहाँ पर पंद्रह से पंद्रह कली लहसुन है, सबको छिलका उतार दिए हैं। इसमें हल्का सा नमक डालेंगे, नमक डालिएगा। ये सारे सब्जी आपको दिखाए थे, सबको कटिंग कर दिए हैं, महीन महीन मिक्सी में पीस दिए हैं। और ये देखिए सारा पानी निकाल दिए हैं। इसको मिक्सी में बंदा गोभी को पीसिएगा, बाकी सभी चीज़ को। ये सोयाबीन है, आप उबाल के दे दीजिएगा, आप दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं। चलिए अब कढ़ाई गर्म कर देते हैं। सिर्फ बंदा गोभी को मिक्सी में पीसिएगा, बाकी तीन चम्मच तेल डाल देंगे। इसमें लहसुन दरदरा कम से कम पंद्रह लहसुन है, एक अदरक का टुकड़ा है, उसको हम सबको चूर दिए हैं। और मिर्ची है पंद्रह से बीस, तीखा रहेगा मोमो तो बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। सभी को कुछ देर तक भूनिए। उसके बाद प्याज था, पतला पतला कट कर दिए, मैगी प्याज है, पतला पतला कट कर दिए हैं। इसको भी भून लेते हैं। नमक दे दीजिएगा ताकि जल्दी से गल जाएगा। नमक अपने स्वाद अनुसार डालें, बंदा गोभी मीठा होता है इसलिए नमक अच्छा से डालिएगा। और गाजर को जो घस दिए हैं वो डाल दे रहे हैं। आँच को धीमा ही रखिएगा, ज़्यादा आँच बिल्कुल तेज़ मत कीजिएगा। और सोयाबीन डाल दे रहे हैं, सोयाबीन को उबाल के ठंडा कर दिए हैं, सब हाथ से पानी में निचोड़ के अच्छा से मिक्सी में पीस दिए हैं। इसको भी मिक्सी में पीसिएगा तभी डालिएगा, क्योंकि इसमें जितना महीन रहता भराता उतना ही अच्छा बनता है। अब गाजर को हम लोग मिक्सी में पीसे थे, सारा पानी निकाल के निचोड़ के निकाल दिए, तब इसमें डाल दे रहे हैं। पानी सूखने तक इसे भूनना है सब्जी को, क्योंकि इसका फीलिंग बहुत ही अच्छा से बनता है। जितना अच्छा से बनाइएगा फीलिंग उतना ही टेस्टी बनेगा। खूब अच्छा तरह से भूनते जाइए, पंद्रह से बीस मिनट तक भूनिए। गोलकी पाउडर को दरदरा कूट लिए, बीस गोलकी पाउडर था उसको दरदरा कूट लिए हैं।
काला नमक दे दे रहे हैं एक छोटी चम्मच। सोया सॉस दे दे रहे हैं आधा चम्मच। सभी को अच्छा से मिला दीजिए। अब हम लोग यहाँ पे मैदा लेते हैं। अढ़ाई कटोरी मैदा लिए हैं, एक पाव से ज़्यादा मैदा है। और नमक दे दीजिए स्वाद अनुसार, इसमें हल्का सा नमक डाल दीजिएगा तो ठीक रहेगा। एक छोटी चम्मच से तेल ले लिए हैं, सोयाबीन है, कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं। हल्का हल्का पानी डालते जाइए, ऐसे गूँथते जाइए। यहाँ पे सफोला तेल का हम यूज़ कर रहे हैं, सॉरी बोल दिए तो सोयाबीन, सफोला तेल यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे, कड़वा तेल नहीं डाल रहे हैं। आप कोई भी तेल डाल के सान सकते हैं। हल्का हल्का सानते जाइए। इसका कभी भी मैदा को कड़ा मत सानिएगा, बेलने में बहुत दिक्कत होता है। हल्का सा सॉफ्ट रखिएगा तो बहुत अच्छा से बेलाएगा। इसको बेलते बेलते ही हालत ख़राब हो जाएगा, क्योंकि मैदा कहता है तुम बेलो मुझे और मैं छोटा होते जाऊंगा, इसी में बहुत दिक्कत होता है। इसलिए बेलना ही इसमें बहुत मेहनत का काम है। और फीलिंग तो भर जैसे तैसे हम लोग भर दिए हैं। जो अच्छा से भरते हैं उनको तो खैर बहुत ज़्यादा कपड़ा भिंगा करके इसको ढक दीजिए कुछ देर के लिए, दस मिनट पाँच मिनट ढक दीजिए, इसे सॉफ्ट हो जाएगा आटा। बाद में इसको हम लोग फिर से अच्छा से गूँथ लेंगे, सॉफ्ट डो बना देंगे। जब तक हम लोग का मिश्रण एकदम ठंडा होगा तभी भरिएगा, कभी भी गर्मा गर्म मत भरिएगा। चलिए फिर से हम लोग कढ़ाई चढ़ा के तेल गरम करते हैं। दो चम्मच तेल डाल देंगे, थोड़ा सा प्याज डाल देंगे, छोटी सी प्याज काटे हैं, आधा प्याज है। हल्का सा भुनेंगे क्योंकि चटनी तैयार करना है। इसमें जो ग्रेवी हम लोग तैयार किए थे टमाटर का, वो डाल दे रहे हैं। दो मिनट इसे पकाएंगे, तीन मिनट बस, इससे ज़्यादा नहीं। टमाटो सॉस एक चम्मच भर के डाल दीजिएगा, हल्का सा सादा नमक डाल दीजिएगा तब चटनी में ज़्यादा स्वाद आ जाएगा। हल्का सा पानी ज़रूर डाल दीजिएगा इसमें क्योंकि गाढ़ा हो जाएगा। चलिए छोटा छोटा लो तैयार करते हैं और इसको पूरी साइज़ में बेलना शुरू कर देते हैं। बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होता है बेलने में, परिश्रम होता है। और खाने वाला तो सब मांग मांग के भाई खाते हैं। हमको खाना खाना, मोमो का नाम सुना नहीं कि सबके मुंह में पानी भर जाता है। समझिए लार टपकने लगता है, हम खाएंगे हम खाएंगे। और बेलने वाले को, बनाने वाले को तो हालत ख़राब हो रहा है। जो बेल के रोज़ बनाते हैं उन्हें तो भाई प्रैक्टिस होता है, हम लोग तो प्रैक्टिस है नहीं, इसलिए जैसे तैसे फीलिंग भर दिए, लेकिन फीलिंग टेस्टी रहता है। मसाला तो सभी को भून के बनाने आता है, भरने में ही दिक्कत हो रहा है।
क्योंकि फ़र्स्ट बार बना रहे हैं, एक चम्मच भर के डाल दीजिए, डेढ़ चम्मच डाल दीजिए। इसके अंदर जितना अच्छा से मसाला भरिएगा उतना अच्छा बनेगा। इसलिए मसाला बहुत अच्छा होना चाहिए। हम लोग का मसाला बहुत ज़्यादा अच्छा चटकदार है, एकदम टेस्टी है। इस तरह से हम भर रहे हैं। देखिए, अगर आपको अच्छा से भरने आता तो भर दीजिएगा। हमको इसे हल्का हल्का पानी लगाते जाइएगा, ताकि इसका फीलिंग जो भर रहे हैं वो गिरे नहीं और कबड़े नहीं। बहुत पतला ही बना दिए हम, हमको तो आइडिया नहीं था इसका। देखिएगा, एकदम सब्ज़ी दिखता है, इतना पतला बना दिए। हमको थोड़ा सा मोटा बनाना चाहिए था। जब भी बनाए तब थोड़ा हल्का सा मोटा बनाइए। टेस्टी बहुत बना, मेहनत हुआ लेकिन टेस्टी बहुत बना है, इसलिए चलता है ये सब। अब मोमो खाना तो मेहनत तो करना ही पड़ेगा। बहुत सारा हम लोग बना लिए यहाँ। इस तरह से हम हल्का हल्का सा पूरी मोड़ दे रहे हैं, इस तरह से। इसी तरह से बारी बारी करके सबको बेलते जाएँगे, मोड़ते जाएँगे। आप चाहे तो बहुत बड़ा पूड़ी की तरह बना करके बीच से कट कर दीजिएगा ग्लास की सहायता से, उसके बाद भी आप फिलिंग भर सकते हैं। मोमो बनाने का रेसिपी पसंद आ जाए तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करें, कमेंट में बताएँ। बहुत ज़्यादा ही परिश्रम से बनता है मोमो, इसलिए दुकान में ना पैसा लग जाता है। अब अब हमको समझ में आया है कि पैसा किस चीज़ का लगता है। पैसा सिर्फ मेहनत का लगता है। इसको फीलिंग भरने में काफ़ी मेहनत होता है, भरना फिर मोड़ना। बस सब्ज़ी बनाने में कोई दिक्कत नहीं है, सब्ज़ी चटनी तो एकदम ईजी से बन जाता है, सिर्फ मोड़ने में बहुत परेशानी होता है। इसलिए मेहनत का ही वो लोग पैसा लेते हैं दुकान में। मोमो बन गया, खाने के बाद मेहनत एकदम सफल हो गया। चलिए इसी तरह से सब बनाइए। सब इस तरह से बेल दिए हैं, कुछ गोल भी बनाए हैं। गर्म पानी पूरा खौला लीजिएगा, उबाल लीजिएगा, तभी इस पर एक छन्नी हम लोग रखे हैं, इसको छन्नी कहते हैं। इसी पर हम लोग मोमो रख दिए हैं अच्छा तरह से। सात से आठ मिनट के अंदर ही मोमो सब सीज चुका है, क्योंकि बहुत पतला पतला हम लोग बेले थे। देखिए एकदम स्टीम हो गया है। भाप जितना अच्छा इसमें लगेगा उतना अच्छा बनेगा ये। अब कुछ मोमो फ्राई कर देते हैं, दोनों चीज़ का टेस्ट ले लेते हैं हम लोग। इसलिए तेल पूरा गर्म कर दिए हैं और गर्म करके मीडियम आंच पे छान दे रहे हैं। फ्राई वाला मोमो भी बहुत अच्छा लगा, अब भाप वाला भी मोमो बहुत अच्छा लगा, सॉफ्ट हो जाता है ये, हल्का सा टेस्टी हो जाता है छानने की वजह से। और गर्मा गर्म बहुत है, इसलिए मोमो जब भी बनाए गर्मा गर्म ही खाएं। और इसका मसाला बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनेगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा। चलिए अब आपको सर्व करके दिखा रहे हैं। देखिए बन के रेडी जो का फीलिंग भी दिख रहा है, भर भर के दिए हैं। लाल चटनी और मेयोनेज़ के साथ हम सर्व करके दिखा रहे हैं। इस तरह से आप भी पूरे परिवार के साथ खाएं, एंजॉय करें। और फ्राई की बहुत गर्म है, हाथ जल रहा है। चलिए इसको भी तोड़ के दिखाते हैं। इसी तरह से बनाते जाइए और खाते जाइए।